हेलो गाइज बेलकम है आपका मेरे चैनल शुवानी बुटी लाइपस्टाइल में तो आज फे से हम बात करने वाले एक न्यू टॉपिक के साथ तो आज की वीडियो में हम जानेंगे लड़का होने के कुछ सिम्टन्स के वारे में तो यह एक दं राइट है और बहुत से लोगों के साथ होते हैं तो पाच पेसเรา को साथ नहीं होते होगे सैसा होता है तो इस 관련 लोगों से एक रिक्वेश्ट करूंगे अगर आप लोग मैं चैनल पर नीव है तो प्लेच चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिसे आने वाली वीडियो का नौटिपिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए तो देखिए जब भी महिला प्रेगनेंट होती है तो हर महिला यह जाना चाहती है कि हमारे गर में बेटा है या बेटी औ और कुछ-कुछ लेडिस इसलिए यह जाना चाहती है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी की दो बेटी होती है तो हर कोई चाहता है कि एक बेटा हो जाए तो इस मतलब हर कोई जाना चाहता है और कुछ लोग इसलिए जाना चाहते हैं कि जैसे कुछ लोग पहले ही से नाम रख ऊसमाब करेंगे दोकुछ लोग क्याना चाहते हैं तो देखिए बेटा एक बेटा बेती में कोई sciences बेह बहुते हैं कि हमारे गड़ में बेटा है या बेटी है तो चलिए आज उसी के बादे में बात कर लेते हैं आज हम आज हम बात करेंगे लड़का होने के सिंटन्स के बारे में जो एक नम सटिक लक्षर हैं जैसे ही आपका दूसरा मन्त इस्टार्ड होता है तो ध्यान से सुझें कि जैसे ह सक्थी आपका दूसरा मन्त इस्टार्ड होता है ठीक है तो कि अपके फेज़ पे घिलो जो है लोगः खतम हो जाता है आप कि न भी किंआ बीकरीम पाउटर बेट उल्हें जो भी लगातें आपके फेश का गैलो एकदम मतलßen खत्म उजाता है उना इसके ब الإ Dire Web और आपके ए यही लक्षण होता है कि आपके गर में जो पल जह शिशू हो एक बेटा है और अगर इसी का पोजिट हो जाता है जैसे अगर आपके फेस बिना कुछ लगाए एक दम ग्लो कर रहा है बहुत जदा फेस पर बैप बहुत जाया चमक रहा है तो इससे अंदाज लगाया जा सकता है आपके गर में जो पल रहा शिशू है वो एक प्यादीसी बेटी है तो यही कुछ मतलब लक्षण है जो बताते हैं कि आपके गर में बेटा है यह बेटी तो यह कुछ लोगों के साथ होते भी हैं कुछ लोगों के साथ नहीं भी होते है तो यह बात में पहले ही क्लियर कर देती हूं आप लोगों को तो बताएगा किस किस के साथ ऐसा होता है और हमाई वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक शेर एंड में चैनल पर नहीं हो है तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएगा और फिर मिलूंगे आपसे न्यू टापिक एसाथ न्यू वीडियो में तो जब तक लिए बाइबाए ठिक के अपना ख्याल लगिए थैंक्स फॉर वाचिंग एंड बाइबाए